इस रुपजी बात करें अगर सोयबीन की तो अमेरिकी सोयबीन वायदा देख रहे हैं 1700 के पार जा चुका है 1732 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है रुपजी देख रहे हैं कि अमेरिकी सोयबीन वायदा में अचानक से उच्छाल देखने को मिला है भारत में भी सोयबीन की जो प्राइज़े हैं वो भी ठीक ठाकी देखने को मिलें ना जादा तेजी की ओर है ना ही जादा मंदी की ओर भाई का सीजन अब आ जाएगा तो रुपजी ऐसे में क्या लगता है क्या सोयबीन की जो प्राइज़े हैं वो तेज़ बनी रहेंगे या फिर भाई के समय दामों में मंदी आ सकती है अब थोड़ा सा अधिगोल ओयल पैक एक बहुत थोड़ा सा प्रैशर में एक प्रेटर है कि जा सकते है तो तेजी थी वो अब रुप्टी नजर आ रही है और भी थोड़ा सा प्राइजिस के अंदर डाउंसाइग बन सकता है अगे चलतर तो फिलाल कि नीज ओएल मार्कित है वो थोड़ा सा भी नीचे की तरफ दिखाई दे रहे हैं कि इसमें गिरावट बढ़ तकी है जी जी